प्रोब्लम को फेस करना पड़ता है वो है उनके लव हेंडर्स जिन लोगों को लव हेंडर्स के बारे में नहीं पता तो ये बैली फैट के साइड में जो एक साइड में एक्स्ट्रा फैट जमा हो जाता है लोगों के ये खाल मोटी हो जाती है इसमें बोटर लेवल भर जाता है तो इन्हें हम बोलते हैं लव हेंडर्स वो सब ट्राय कर लेते हैं बट उनके love handles खतम नहीं होते तो आगल आपको पताऊंगा वो तीन exercise जो आप gym में perform करें और I'm sure कि एक हफते में आपके love handles कम होना start हो जाएंगे तो चलिए start करते हैं अपनी top 3 best exercise for love handles तो first exercise जो हमको perform करनी है उसके लिए आप लोगों को एक Olympic road की जरूत पड़ेगी ये Olympic road बहुत भारी होती है और लोग इससे bench press के लिए squatch के लिए use करते हैं लगबग इसका भीट होता है लगबग 22-25 किलो आपके gym में मिलेगी तो आप इस road को उठाए और अपने कंदों पे रखे पैर बिल्कुल straight पैर बिल्कुल में नहीं हिलने चाहिए बिल्कुल सीधा देखे ये जो आपका head है ये बिल्कुल this side turn नहीं होना चाहिए और आपको बस अपनी middle body को हिलाना है इस middle body को आपको rotate करना है ताकि जो सारा pressure है इस exercise का वो आपके love handles पर जासके और ये जो calories है वो जाता स्यादा burn हो सके तो आप देख सकते हो मैं बिल्कुल straight देख रहा हूं बिल्कुल सीधा रेखा हूं बस मेरा middle part है वो rotate हो रहा है तो ये बनो the best exercise है जो मैं अपनी cutting के time perform करता हूं जब मेरे को six pack abs और बिल्कुल V shape पिजीब चाहिए होती है तो जिस भाई के ये love handles है वो ये exercise perform कर सकता है और जो आपको set रखने है वो आपको 5-6-7 रख सकते हो क्योंकि love handles इतनी जल्दी कम नहीं होते है तो second exercise जो हमको perform करनी है उसके लिए भी हमें एक olympic road की जुरूद पड़ेगी आपको olympic road को लेना है और बिल्कुल कोने में लगा देना है ताकि वो इस side exercise जो हमको perform करनी है उसके लिए भी हमें एक olympic road की जुरूद पड़ेगी आपको olympic road को लेना है और बिल्कुल एक कोना देखना है और उस olympic road को बिल्कुल कोने में लगा देना है ताकि वो olympic road ही लेना और उसके बाद आपको करना क्या है अपने हातों को बिल्कुल straight है आप देख सकते हो मेरे दोनों हाथ बिल्कुल straight है आप यह गलती ना करें कि अपनी कोनियों को मोड ले और फिर exercise लगाए पहली चीज़ आपको अपने हाथ को और आको बस इस रोड को लेफ्ट तो आपको बिल्कुल सिधे हाथ करता है इस रोड को रोड़ेट करना है तो ये exercise one of the best exercise है अगर हम बात करें calories burning की और obliques की और साथ ही साथ love handles की ये exercise हमारी जादा स्यादे calories burn करती है और ये जो main muscle target होता है इसमें वो हमारा ये वाला इससा होता है पुरा और ये वाला इससा होता है ताकि हमारे obliques और low handles अच्छे से train हो सके थर्ड exercise job को perform करनी है उसके लिए आप लोगों को dumbbells की ज़रूरत पढ़ेगी तो आपको एक middle weight dumbbell उठा लेना है जिसका weight ना जादा भारी हो ना जादा हलका हो एक pair को आपको कहीं भी stool पे या किसी bench पे रखने ना है इस pair को बिल्कुल सीधा रखना है इस हाथ को यहां लगा लेना है और नीचे आड उपर स्ट्रीट नीचे आड उपर स्ट्रीट तो जब मैं नीचे आता हूं तो यह वाला मेरा जो area है वो target हुआ इस exercise से और जब मैं उपर आता हूं तो मेरा जो यह वाला target है यह वाला area target हुआ है तो आप पहले दस या वारा repetition इस exercise के लगा लें इस side से और उसके बाद आप कहीं भी स्टूल पे पैर रखकर side के लगा लें तो यह तीन वो exercise है जो मैं अपनी cutting face में हमेशा किया करता था तो यह तीन exercise आप perform कर सकते हो और आपके जो love handles है उनमें एक हफते में ही आपको फरक दिखना स्टार्ट हो जाएगा तो बस आज की लिट नहीं आयोप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें सब्सक्राइब करना ना भूले लालतर का बटर मिलेगा भाई यह वह सान बन जाओ और इसे तूड़ दो सब्सक्राइब होना चाहिए भाई और अगर आपने अभी तक में कोई इस्ट्राग्राब पर फोलो नहीं किया तो जाए में कोई इस्ट्राग्राब पर फोलो करें सेम अकाउंट है रोईत के दुरी फिटनस के नाम से वहाँ मेरी डेली लाइफ अफडेट भी देख सकते ह और मुझसे डेली इंट्राइक्ट भी कर सकते हैं क्योंकि वहां में लाइफ आता हूं तो बस अगर आप क्वेशन है कोई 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 सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में जुरू बताएं मिलते हैं कर यह आप पर सो तिन देन नोट पीस गेंज़ डैट